नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava और आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन में interpol के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि हर वीक हम एक ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर ये सेगमेंट लेकर आते हैं। इससे पहले हम ब्रिक्स और नाटो को कवर कर चुके हैं। आज हम interpol को भी उसी तरह से समीक्षा करेंगे, इसकी पूरी तरह से कहानी समझेंगे कि interpol कैसे काम करती है। interpol को कई लोगों ने सुना होगा कि भारत के अंदर कई लोग लोन लेते हैं, लोन लेने के बाद वो भारत से भाग जाते हैं, तो फिर उन लोगों के पीछे कैसे जाया जाए। जैसे आज भारत में कोई लोन ले और लोन लेने के बाद ना चुकाए तो क्या होता है, बैंक जो है उसके लिए वारंट जारी कर देती है, police के चक्कर लगने चालू हो जाते हैं। लेकिन कोई व्यक्ति देश छोड़कर ही भाग जाए तो उसके लिए क्या किया जाए। तब ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के नाम आपको सुनने में आते हैं, चाहे मेहुल चोकसी की बात करें, चाहे नीरव मोदी की बात करें, ऐसे कई लोग जो बड़े-बड़े बैंक्स का घोटाला करके भारत से भाग गए, तो फिर जो भी एक संस्था का नाम लिया जाता है वो है interpol. तो आज हम उसी संस्था के बारे में बात करने वाले हैं। इसी चीज को कहा जाता है इंटरनेशनल क्रिमिनल police ऑर्गेनाइजेशन। जैसे अलग-अलग चीजों की संस्था है तो एक police की एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसको क्या कहा जाता है, interpol कहा जाता है। तो ये जब बना था तब इसको interpol नहीं कहा जाता था। तो सारी चीजें आज के सेशन में समझेंगे कि भाई ये interpol क्या है, कब इसका गठन हुआ, इसकी जरूरत क्यों पड़ी, किस तरीके से ये जो है भूपटल पर आया और भारत इसका सदस्य कब बना, इन सारी चीजों के ऊपर जानकारी लेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, काफी चर्चाओं में है। अभी हाल ही में इसकी नब्बेवीं बैठक 18 से 21 अक्टूबर के बीच नई दिल्ली में होने वाली है। तो इसकी जो है नाइंटीएथ अगर हम कंसिडर करें, नाइंटीएथ मीटिंग होने वाली है, उसके बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये अभी काफी चर्चाओं में है। और 19 मीटिंग नब्बेवीं जो इसकी सभा है वो नई दिल्ली में आयोजित हो रही है 18 से 21 अक्टूबर के बीच में। तो ये काफ़ी चर्चाओं में अभी ऐसे भी चल रहा है। तो इसका एकदम बेसिक से हम बात करेंगे, भाई ये interpol कैसे काम करती है, interpol के कितने सदस्य हैं, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है और ये किस उद्देश्य से बनाई गई थी, तो इसके बारे में सारी चीज़ें देखेंगे। तो इसके लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। इतिहास में जाने के बाद जो चीज़ें हम और आसानी से समझ पाते हैं, इसलिए थोड़ा सा हम इसके बैकग्राउंड को समझते हैं, इसकी पृष्ठभूमि को समझते हैं, तो आपको और आसानी से क्लैरिटी होगी। तो हमें कितना पीछे जाना है, तो पीछे हमें जाना है 1914 के आसपास। तो हम चलते हैं 1914 में। 1914 में कहाँ चलना है, तो 1914 में चलना है आपको जो भूमध्य सागर है, मेडिटेरियन सी है, इसके पास एक देश आता है जिसका नाम है मोनाको। मोनाको का एक शहर है जिसका नाम है मोंटे कार्लो। तो 1914 की घटना थी। 1914 में मोंटे कार्लो में यहाँ के जो राजकुमार थे उनका एक कसीनो हुआ करता था। इन राजकुमार का नाम था अल्बर्ट फर्स्ट। तो हम बात कर रहे हैं इन व्यक्ति की, ये है अल्बर्ट प्रथम, ये यहाँ के राजकुमार हुआ करते थे। आज भी अगर हम देखें तो मोनाको काफी खूबसूरत शहर है europe के अंदर। अगर इसकी सीमाएं देखें तो फ्रांस से लगा हुआ है, काफी छोटा देश है लेकिन काफी खूबसूरत देश है। तो इस खूबसूरत देश में 1914 में अल्बर्ट प्रथम को काफी चिंता होने लगी। क्यों होने लगी? क्योंकि बताया जाता था कि जो europe के कई ऐसे लोग थे जो थोड़ा सा जो है पैसों का लालच था जिनको, तो इनके कसीनो में आते थे और कसीनो में बहुत बढ़िया से इनको चूना लगाकर निकल जाते थे। तो इनका जो कसीनो था वो काफ़ी फेमस है, आज भी ये कसीनो वहाँ पर है। तो इन कसीनो में जब बहुत ज़्यादा चोरी होने लगी, बहुत ज़्यादा घपले होने लगे, तो इनको इसकी चिंता होने लगी। जब इस चिंता हुई तो इन्होंने सोचा कि ये जो है कि मोनाको जैसा छोटे देश, अगर हम यहाँ पर सीमाएं देखें तो बहुत ही जल्दी दूसरे देश जाया जा सकता है। तो क्या करते थे, यहाँ से घपले करके वो दूसरी देशों में चले जाते थे। तो इन्होंने जो है क्या किया, इन्होंने सबसे पहला प्रयास किया अप्रैल 1914 में, वहीं से कहानी शुरू होती है। तो अप्रैल 1914 में इन्होंने क्या किया, कई आसपास के जो europe के देश थे उनके जो लीगल एक्सपर्ट्स थे और police के जो लोग थे उनको बुलाया और उनसे मदद मांगी कि भाई ये इस तरह के जो लोग हैं ये हमारे देश में आते हैं, हमारे कसीनों में घपला करते हैं और फिर हमें चूना लगाकर निकल जाते हैं, तो इनके लिए कोई ना कोई कदम तो उठाइए। तो ये जो है 24 देशों के वहां पर डेलीगेट्स पहुंचे, जिनमें police अधिकारी हुआ करते थे, लीगल एक्सपर्ट हुआ करते थे। तो इन्होंने देखा कि एक समस्या europe के अंदर काफी ज्यादा है और इस तरह से जो फ्रॉड करने वाले लोग हैं उनकी संख्याएं बढ़ रही हैं। जो कसिनोज वगैरह हुआ करते थे उनमें काफी चोरी वगैरह हो जाती थी, कई तरह के फ्रॉड्स हुआ करते थे। तो इसको निपटने के लिए इनकी जो है सबसे पहली मीटिंग जो थी अप्रैल 1914 में हुई। इस अप्रैल 1914 में ये निर्धारित हुआ कि आगे हम मिलेंगे और और भी चीज़ें जो है, और भी कई तरह की चीज़ें जो ढांचा इसका तैयार करेंगे, मसौदा तैयार करेंगे कि किस तरीके से हमें इस मुद्दे के साथ झेलना है और किस तरीके से इसको टैकल करना है। इस सारी चीज़ों पर बातचीत हुई। अब उसके बाद ये हुआ कि 1914 में एक बहुत बड़ी घटना हो गई, पहला विश्व युद्ध हो गया। और पहले विश्व युद्ध के बाद इनकी जो फाइलें थी वो वापस जो है ठंडे बस्ते में चली गई। तो 1914 से 1918 तक पहला विश्व युद्ध लड़ा गया। जब पहला विश्व युद्ध खत्म हुआ 1918 के बाद, तो धीरे धीरे क्या हुआ कि टेक्नोलॉजी भी विकसित हो गई, लोगों के पास कार का इस्तेमाल होने लगा, जो अपराधी लोग हुआ करते थे, फ्रॉड जो करते थे, उनको और तकनीक मिल गई, उनको कार का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया, टेलीफोन का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया। तो europe के अंदर ये घटनाएं और आम होने लगी। तो इससे जो निपटने के लिए कि भाई europe के अगर हम आज भी देश देखें तो इतने छोटे छोटे देश हैं कि आप जो है आसानी से एक दिन में तीन देश जा सकते हैं। आज भारत में अगर आप कन्याकुमारी से कश्मीर ही जाएंगे तो आपको काफी समय लग जाता है, लेकिन europe के अंदर ये आसान है कि आप एक देश से निकलकर दूसरे देश जा सकते हैं। पूरा यूरोपियन संघ जो है, यूरोपियन यूनियन जो है, इसमें काफी छोटे-छोटे देश आसपास हैं, तो ये घटनाएं वहां पर आम थी। तो फिर जो है इनकी वापस, वापस एक बैठक हुई और ये जो बैठक हुई थी ये हुई थी 1923 में। वहीं से पूरी जो चीज थी interpol बनने की घटना वहीं से चालू हुई। पहले तो ये चीज हो जानी चाहिए थी 1914 में, लेकिन ये घटना बढ़ते बढ़ते कहां पहुंच गई, 1923 में। लेकिन 1923 में ये जगह क्या चुनी गई, तो इस बार जो है मोनाको को नहीं चुना गया, मोनाको की जगह ये जगह चुनी गई आपकी वियना को। लगभग 1100 किलोमीटर दूर है मोनाको से वियना। यहां पर कई देशों के जो लीगल एक्सपर्ट्स हुआ करते थे, police संगठन के लोग हुआ करते थे, यहां पर इकट्ठा हुए और इन्होंने वही बात करी जो 1914 में अल्बर्ट प्रथम ने करी थी। अब ये मीटिंग बुलाने की क्या जरूरत थी, तो मैंने जैसा कि बताया कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होने लगा था, कार का इस्तेमाल हो रहा था, टेलीफोन्स का इस्तेमाल हो रहा था और इसके बाद जो है वर्ल्ड वॉर के बाद कई चीजें विकसित भी हो गई थी, तो अपराधी भी काफी विकसित हो गए थे। तो इस चीज को करने के लिए वियना के अंतर्गत एक जो है कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें 300 से ज्यादा ऐसे अधिकारियों को बुलाया गया जो किसी भी तरह से राजनीतिक, अ, कोई ओहदे पर नहीं थे, जिनसे यही चीज, अ, पूरा का पूरा यही मकसद था कि इनसे अपराधियों के लिए पूरा, कैसे काम किया जाए, और ये police से ज्यादा लोग हुआ करते थे। तो 300 से ज्यादा डेलीगेट्स यहाँ पर इकट्ठा हुए और इस चीज का जो, अ, मतलब लीडरशिप जिसने की उस व्यक्ति का नाम था जोहान्स, अ, स्कॉबर। तो जोहान्स, अ, सॉबर की बात करें तो जोहान्स सॉबर इससे पहले यहाँ के वि-, ऑस्ट्रिया के प्रधानमंत्री भी रह चुके थे और उनको काफी अच्छा नॉलेज था। तो इन्होंने इतने सारे लोगों को संबोधित किया। कब? ये वर्ष है 1923 की बात कर रहे हैं हम। तो वर्ष 1923 में सितंबर के अंदर ये चीज देखी गई कि भाई 1914 में जिस चीज पर हमने बात की थी उस पर बहुत सारे विचारधाराएं तो आई थी लेकिन उसको अमल में लाया नहीं गया था। तो इसके बाद ये जो चीज थी ये यहां पर गठित हुई जिसको आईसीपीसी कहा जाता है, इंटरनेशनल क्रिमिनल police कमीशन। तो interpol का पुराना नाम क्या मिलता है, तो भाई सिप-, सितंबर 1923 में वियना के अंतर्गत जो है ये डिसाइड हुआ कि भाई हम इस तरह की एक संगठन, एक आयोग बनाएंगे जिसमें कोई भी एक देश से दूसरे देश कोई भाग जाता है तो उसको ट्रेस करना, उसको ट्रैक करना, उनके बारे में सारी स-, जानकारियां साझा करना, यहाँ की police वहां ना जाए और वहीं पर डायरेक्टली उनको ढूंढ लिया जाए, तो ऐसी कोई व्यवस्था की जाए। तो 1923 में ये जो है एक मसौदा तैयार हुआ और एक संस्था बनी जिसको आईसीपीसी कहा जाता है, इंटरनेशनल क्रिमिनल police कमीशन। तो इस तरीके से 1923 में, 1914 में विचार आया, 1923 में ये धरातल पे आया जिसको आईसीपीसी कहा गया, जिसको मैंने बताया आपको इंटरनेशनल क्रिमिनल police कमीशन। और इसके पीछे जो व्यक्ति थे उनका नाम क्या था, तो इन्हीं का नाम है जोहान्स स्कॉबर। तो जोहान्स स्कॉबर जो थे ये इसके अध्यक्ष भी बने आईसीपीसी के, और जब तक ये जिंदा रहे तब तक ये इसके अध्यक्ष ही रहे। 1932 में इनकी भी मृत्यु हो गई थी, लेकिन ये जो है 1923 से 1932 तक अध्यक्ष बने रहे किस चीज़ के, तो ये अध्यक्ष बने रहे हैं आपका आईसीपीसी के। और उस समय यही बात की गई कि भाई ऑस्ट्रिया जो सरकार है, ऑस्ट्रिया सरकार वो इसको फंडिंग देगी और वियना जो है इसका केंद्र बना रहेगा। तो वियना इसका हेडक्वार्टर बना आईसीपीसी का, और जो जोहान्स स्कॉबर साहब थे इसके अध्यक्ष बने, ये ऑस्ट्रिया के प्रधानमंत्री भी रह चुके थे, जो जैसा मैंने आपको बताया। तो ICPC international criminal police commission, इस चीज का गठन हो गया 1923 में सितंबर माह के अंतर्गत। अब क्या चीजें घटना बदला, बदलाव हुए, इस चीज पर हम बात करते हैं। तो इसने जो है धीरे धीरे europe के अंदर इन क्रिम, इन क्राइम्स को कर्ब करने के लिए, इन क्राइम को कम करने के लिए क्या करना चालू किया, जो डेटाबेस था वो एक दूसरे से साझा करना चालू किया। कई नए नए जो नवाचार जो हुआ करता था, इनोवेशंस जो आते थे, उनको ये एक्सेप्ट करते थे और उस हिसाब से अपराधियों के ऊपर एक नकेल कसने का जो है काम इन्होंने चालू किया। तो ये जो उस समय तक पूरी ऑर्गेनाइजेशन थी पूरी केंद्रीय europe तक फैली हुई थी और इसमें europe से ही जो है अध्यक्ष बनते थे। वैसे जैसे ऑस्ट्रिया के ही ये व्यक्ति थे तो europe से ही इनके अध्यक्ष आते थे। इसके बाद 1927 में एक महत्वपूर्ण घटना हुई। 1927 में इन्होंने कहा कि हम क्या करेंगे, हर देश के अंदर एक केंद्र बनाएंगे कि मतलब ऑस्ट्रिया वियना में कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो मान लिया जाए कोई फ्रांस भागा है तो फ्रांस के अंदर हम केंद्र बनाएंगे, जर्मनी के अंदर हम कोई केंद्र बनाएंगे और उससे जानकारी साझा कर लेंगे। तो इसको इन्होंने नाम दिया क्या, इस 1927 में इन्होंने एनसीबी का कॉन्सेप्ट लेकर आए। एनसीबी का मतलब था national centre bureau, national central bureau. मतलब आपका नेशनल सेंट्रल ब्यूरो, आप पूछेंगे कि आज होती है क्या, तो बिल्कुल भारत में नेशनल सेंट्रल ब्यूरो को ही सीबीआई कहा जाता है। तो इस तरीके से अगर कोई दूसरा देश हमसे कोई जानकारी मांगेगा तो सीबीआई उसको वो जानकारी प्रदान करेगी। तो ये 1927 में ये चीज भी जो है डिसाइड हुई। तो आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से यहां पर एक ढांचा तैयार होना चालू हुआ। इसके अलावा लेकिन एक घटना और हुई। अब क्या हुआ, इस समय बताया जाता है कि ये सारे लोग मिले, 300 से ज्यादा लोग मिले, इन्होंने सारी चीजें करी और इसके बाद धीरे-धीरे जो है यहां पर समीकरण चेंज होना चालू हुआ। 1923 में तो बन गया, लेकिन पहला विश्व युद्ध खत्म होने के बाद जर्मनी के अंदर जो नाजी पार्टी थी उसका विकास होने लगा और 1930 के दशक में हिटलर जो है वहां का चांसलर बना। तो एडोल्फ हिटलर को जो है देखने मिलता है कि वहां जब चांसलर बना तो इसका इतिहास अगर आप पढ़ेंगे तो आपका एडोल्फ हिटलर ने अपनी बायोग्राफी मी काफ में भी कहा कि भाई वो चाहता था कि ऑस्ट्रिया को कब्जा करना। और जब ये धीरे-धीरे जब इसको सत्ता मिली तो तानाशाह तो ये कहलाया ही, तो इसने जो है बताया जाता है कि इसने एक बार ऑस्ट्रिया को ये चुनौती दी कि भाई जो चांसलर बनेगा, इन, इनके जो नाजी, नियो नाजी जो सपोर्टर्स थे, इन्होंने ऑस्ट्रिया के एक चांसलर की हत्या तक कर दी थी। बाद में मिलिट्री ने सपोर्ट नहीं किया था, हिटलर चाहता था कि वहां पर नाजी पार्टी के हिसाब से काम हो, लेकिन उसमें वो सफल नहीं हो पाया। बाद में बताया जाता है कि उसने पूरी तरह से ऑस्ट्रिया पर भी कब्जा कर लिया था, ऑस्ट्रिया भी पूरी तरह से कब्जे में आ गया था। 1938-39 के आसपास इसने अपनी आर्मी भेज दी थी और पूरे जो है वहां की संसद से भी पास करवा दिया था कि भाई अब जो ऑस्ट्रिया है वो किसका हिस्सा हो जाएगा, ऑस्ट्रिया हिस्सा हो जाएगा जर्मनी का। तो ये जो चीज थी, हमने यहां पर बात करी कि भाई ये सारे लोग मिले और इन्होंने एक संस्था बना दी जिसको मैंने आपको बता दिया था नाम क्या है, इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस कमीशन, जिसको आईसीपीसी कहा जाता था। और इसका जो संगठन का केंद्र था वो वियना हुआ करता था। वियना आपको राजधानी मिल जाएगी किसकी, तो वियना राजधानी है ऑस्ट्रिया की। यहां हम ऑस्ट्रेलिया की बात नहीं कर रहे हैं, वियना की, ऑस्ट्रिया की बात कर रहे हैं। काफी अच्छा देश है ये। तो बेसिकली ये interpol बनने की कहानी आईसीपीसी से हम बढ़ेंगे आगे कि कैसे ये बना interpol, उस पर भी पहुंचते हैं। लेकिन यहां पर आपको समझने आ रहा होगा कि भाई ये सारे डेलीगेट्स मिले। दो मिनट मैं आपको शुरू से कहानी वापस से रिवाइज करा दे रहा हूं कि क्या-क्या चीज हुई। मैंने आपको बताया कि ये कहानी चालू होती है मोंटे कार्लो, मोंटे कार्लो से। मोंटे कार्लो मोनाको एक छोटा सा देश है europe में, वहां से वहां के जो राजकुमार थे अल्बर्ट प्रथम, इनके कसिनो में बहुत सारा फ्रॉड हो रहा था, तो इसके लिए इन्होंने सबसे पहला प्रयास किया था। इस प्रयास के बाद चालू हो गया पहला विश्व युद्ध, तो इस पर जो है ये ठंडे बस्ते में चला गया। उसके बाद जब दूसरा पहला विश्व युद्ध खत्म हो गया तो उसके बाद ये सारे डेलीगेट्स कहाँ मिले, वियना में मिले। और वियना में डिसाइड हुआ कि भाई कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाए और इसमें जो है आपका जोहान सॉबर का जो है किरदार काफी बड़ा हो जाता है। ये सारे लोग मिले और इन्होंने एक संस्था बनाई जिसको आईसीपीसी कहा जाता है। अब मैंने बताया कि europe के अंदर थोड़ा समीकरण बदल रहा था क्योंकि यहां पर नाजी पार्टी की सरकार आ गई थी जर्मनी के अंदर। 1930 के दशक की बात कर रहे हैं, तो 1930 के दशक में ये सारे बदलाव होना चालू हुए। हिटलर का जन्म भी ऑस्ट्रिया में हुआ था, अपनी आत्मकथा में भी ऑस्ट्रिया को कब्जा करना चाहता था और फाइनली 1938 के आसपास इसने अपनी सेना को ऑस्ट्रिया में भेज दिया, वहां की संसद से भी करवा दिया कि अब जो है जर्मनी का एक हिस्सा हो गया है क्या आपका पूरा का पूरा। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो पहले वर्ल्ड वॉर से शुरू होने से पहले की भी अगर हम बात करें तो जर्मनी के पास ये पूरा क्षेत्र आ गया था। अब जब ये पूरा क्षेत्र आ गया तो कयास लगाए जाने लगे कि भाई ये जो हमने बनाई आईसीपीसी ये तो खत्म, क्योंकि अब तो पूरा का पूरा ऑस्ट्रिया के ऊपर कब्जा किसका हो गया, जर्मनी का। तो जर्मनी ने जितने भी ऐसी संगठन थे उनको भी अपनी तरफ खींच लिया। तो बताया जाता है कि 1942 के आसपास पहुंचते पहुंचते इसका जो आईसीपीसी का जो केंद्र था वो भी शिफ्ट होकर कहां पहुंच गया, बर्लिन पहुंच गया, क्योंकि अब तो ये पूरा का पूरा ऑस्ट्रिया ही कब्जे में आ गया था इनके पास, तो बर्लिन तक पहुंच गया। लेकिन हुआ क्या, 1945 में दूसरा विश्व युद्ध खत्म हुआ पहला विश्व युद्ध, दूसरा विश्व युद्ध 1945 में खत्म हुआ और इसमें जो है जर्मनी की हार हुई और हिटलर ने तो सुसाइड कर लिया। तो इसके बाद वापस से एक व्यक्ति थे जिन्होंने इसको वापस से उभारा। इन व्यक्ति का नाम था जनरल क्लोरेंट लुवागे। ये जो थे ये बेल्जियम के एक सैनिक थे और बेल्जियम में इसको वापस से पुनरुद्धार हुआ किस संगठन का, आईसीपीसी का। अभी नहीं बना है ये interpol. तो ये कहां पे हुआ था, ब्रसेल्स में। तो ब्रसेल्स बेल्जियम के अंदर ही आता है। तो यहां पर जो देखा गया कि पूरी तरह से यहां पर पूरी व्यवस्थाएं नहीं थी कि सब लोग आकर मिल सकें, तो इसका बाद में ये किया गया कि इसको फ्रांस में इसका केंद्र बनाया जाए। तो फाइनली पहले वियना, वियना के बाद बर्लिन गया, बर्लिन के बाद ब्रसेल्स में भी चीजें हुई, लेकिन फाइनली जो इसका केंद्र बना या फिर इसका हेडक्वार्टर बना वो फ्रांस में पहुंच गया, जिसको लियोन एक शहर है फ्रांस के अंदर, उसको कहा जाता है। तो आज भी अगर आप interpol को देखेंगे तो ये चीज हुई। इसके बाद इसमें कई तरह के सुधार हुए। उन्नीस सौ उनचास में भारत भी इसका सदस्य बना और 1956 में इसका नाम बना interpol और इसका एक पूरा का पूरा संविधान भी बना। तो इंटरनेशनल क्रिमिनल police ऑर्गेनाइजेशन के नाम से ये अब जाना जाता है, जो 1956 में बना। तो ये हमने पूरा का पूरा इसका बैकग्राउंड जो है यहां पर देखा। अब बात करते हैं interpol से जुड़े हुए अभी की चीजों की। तो होप ये चीज आपको शुरुआत से समझने आई होगी। इसके बाद अगर हम आपसे पूछें कि भाई interpol क्या है, तो interpol बताएंगे आप अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक police संगठन है, international police criminal police organisation है या interpol ही कहा जाता है। इसमें अब जो है एक सौ पंचानवे सदस्य हैं। जब शुरू में बना था तब एक सौ पंचानवे सदस्य नहीं हुआ करते थे, अभी भी कुछ समय पहले तक एक सौ चौरानवे थे। फिर तुर्की भी इसका हिस्सा बना है और इसका जो आपका मुख्यालय है वो लियोन में है, जो फ्रांस के अंतर्गत ही आता है। और 1923 में मैंने जैसा आपको बताया था, ये क्या थी, आपराधिक अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक police आयोग था, जिसको आईसीपीसी कहा जाता था। इंटरनेशनल क्रिमिनल police ऑर्गेनाइजेशन के रूप में गठित किया गया था और 1956 में खुद को interpol इन्होंने कहना शुरू कर दिया गया था। वैसे पहले कोड लैंग्वेज में था, लेकिन मीडिया में इतना वायरल हुआ कि सारी जगह पे interpol नाम आ जाता है। भारत एक सौ उन्नीस सौ उनचास में संगठन में शामिल हुआ और उसके सबसे पुराने सदस्यों में से एक भारत भी है। इसके अलावा इसके उद्देश्य या मुख्य कार्यों की बात करें तो ये क्या करता है, तो इसका सबसे मुख्य कार्य बताया गया कि अंतर्राष्ट्रीय अपराध से लड़ने के लिए सदस्य देशों की police को एक साथ काम करने के लिए सक्षम बनाना और सभी सदस्य देशों को आई ट्वेंटी फोर सेवन नामक एक सुरक्षित संचार प्रणाली से जोड़ता है। interpol 24 घंटे काम करता है, तीन सौ पैंसठ दिन काम करता है। 9/11 के धमाके के बाद जो है इसको और ज्यादा जो है सक्रिय कर दिया गया कि कहीं पर भी कोई ऐसी घटना हो रही है तो सारे देशों पर ये अलग-अलग प्रकार के नोटिस भेजते हैं और इस नोटिस के जरिए जो है उनको अलर्ट जारी किए जाते हैं। तो ये जो पूरी व्यवस्था है ये पूरा आई ट्वेंटी फोर सेवन सुरक्षा प्रणाली का प्रयोग करते हैं और इससे ही जानकारियां साझा भी करते हैं। police की अपराध और अपराधियों से संबंधित सूचनाओं तक पहुंच बनाने के लिए डेटाबेस उपलब्ध कराया जाता है और दुनिया भर के भगोड़े अपराधियों का पता लगाने के लिए फॉरेंसिक विश्लेषण और सहायता के माध्यम से जांच में भी मदद करने में इनसे पूरी जो है सहायता ली जाती है। लेकिन किसी देश में कोई राजनीतिक मामला है तो ये हस्तक्षेप नहीं करेंगे, कोई तरह का धार्मिक मामला है ये हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो ये जो है आप जैसे police का काम क्या होता है, police कोई पॉलिटिक्स बेस्ड थोड़ी काम करती है। तो जैसे किसी देश में police का काम है कि भाई हर तरीके से नागरिकों को सुरक्षा प्रदान करना, तो वैसे ही ये एक अंतर्राष्ट्रीय police हो गई। तो इसका कोई भी मुद्दा अगर किसी देश में कोई तख्ता पलट हो रही है उससे कोई मतलब नहीं होगा, कोई आंतरिक युद्ध हो रहा है उससे कोई मतलब किसी भी तरीके से ऐसी चीजें जो हो रही हैं जो आपकी पॉलिटिक्स से जुड़ी हुई हैं उसमें ये नहीं करते, मिलिट्री ऑपरेशन से रिलेटेड कोई काम नहीं करते। ये ऐसा नहीं है कि कोई जगह पे जाकर, जैसे कि भारत का कोई अपराधी है भागकर अमेरिका चला गया है तो अमेरिका को हम जो है सारी जानकारियां देंगे, फिर वो एक तरीके का नोटिस जारी करेंगे और उस नोटिस के बाद वो चीजें आपको उन पहुंचाएगी और आपके संविधान के हिसाब से ही उसको सजा दी जाएगी। तो ये प्रत्यारोपण जो होता है उसमें काम आता है, ऐसा नहीं है कि ये खुद सजा दे देंगी। तो ये आपस में एक सहयोग करने के लिए संगठन बनाया गया है। इसके अलावा इनके द्वारा कई तरह के नोटिस जारी किए जाते हैं जो काफी चर्चाओं में रहते हैं। अभी हाल ही में ये काफी चर्चाओं में था क्योंकि भारत की तरफ से रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था गुरुपतवंत सिंह पन्नून के लिए, जो एक खालिस्तानी अलगाववादी समर्थक है। तो उसको जो है कहा गया था कि भाई हमें सौंप दिया जाए, जो यूएसए ने अभी खारिज किया है, मतलब यूएसए के अंतर्गत था, interpol ने उसको खारिज कर दिया है। तो ऐसे कई तरह के नोटिस आते हैं। तो इसमें कलर देख लीजिए कि कौन कौन से कलर क्या बताते हैं। तो अगर हम रेड की बात करें तो रेड है वांटेड पर्सन से, जो भी ऐसा व्यक्ति है जिसकी खोज की जा रही है, जो कोई अपराध करके भागा है, भगोड़ा है, उसका प्रत्यर्पण करना है, उसको वापस बुलाना है, तो उसके लिए रेड कॉर्नर नोटिस होता है। इसके अलावा येलो नोटिस तब किया जाता है जब कोई व्यक्ति गुम गया हो, मिसिंग हो, अगर वो मिल नहीं पा रहा हो तो ऐसे नोटिस जारी किए जाते हैं। हो सकता है कि वो किसी दूसरे देश में जाकर छुपा हो, तो इस तरीके की चीजें की जाती हैं। इसके अलावा ब्लू नोटिस जो जारी किया जाता है उसमें अतिरिक्त जानकारी के लिए होता है। इसके अलावा ब्लैक नोटिस तब किया जाता है जब कोई ऐसी डेड बॉडी मिली हो जिसकी पहचान नहीं हो पा रही हो, तो ये सारी जगहों पर उनकी फॉरेंसिक रिपोर्ट्स को शेयर कर देते हैं, फिंगरप्रिंट्स को शेयर कर देते हैं, जिससे इस चीज़ की समीक्षा की जा सके और उनका आइडेंटिफिकेशन हो सके। ग्रीन नोटिस जो होता है किसी भी वार्निंग और इंटेलिजेंस खबरों के लिए होता है। इसके अलावा आपका ऑरेंज नोटिस तब जो होता है जब कोई तरह का खतरा हो किसी देश में पहुंचाया जाता है कि भाई इस तरीके की चीजें हो सकती हैं। पर्पल नोटिस जो होता है ये मोडस ऑपरेंडी के लिए होता है कि कौन कैसे अपराध करता है, इसकी अपराध करने की क्या प्रवृत्ति है, ये भी बताने के लिए जो है ये पर्पल नोटिस होता है। इसके अलावा interpol यूएन सिक्योरिटी काउंसिल एक स्पेशल नोटिस भी जारी करती है जो कि ग्रुप्स और इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स है। जो यूएनएससी का जो यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल है वो कई तरह के सैंक्शंस लगाते हैं, तो इनके भी कई तरह के नोटिस होते हैं। तो ये अलग-अलग प्रकार के नोटिस भी जारी करते हैं। इसके अलावा इनकी एक सभा होती है जिसको कहा जाता है आपका interpol जनरल असेंबली। जैसे आपने यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली सुनी है कि भाई संयुक्त राष्ट्र की जो महासभा है, ऐसी interpol की महासभा भी होती है। ये interpol का सर्वोच्च शासी निकाय है, इसकी भी होती है और इसमें इसके सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधि शामिल होते हैं। तो हर देश से कोई ना कोई प्रतिनिधि जाता है और उस देश को जो है वो रिप्रेजेंट करता है। ये गतिविधियाँ और नीतियों पर मतदान करने के लिए लगभग चार दिनों तक चलने वाले सत्र के लिए सालाना मिलते हैं। ये सालाना इनकी मीटिंग्स भी होती हैं और प्रत्येक देश का प्रतिनिधित्व महासभा में एक या अधिक प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है, जो आमतौर पर कानून प्रवर्तन एजेंसियों के प्रमुख होते हैं। मतलब किसी भी, जैसे हमारे यहाँ से कोई भी सीबीआई में कोई मुख्य पद पे होता है तो उसको किया जाता है। इसके अलावा महासभा interpol कार्यकारी समिति के सदस्यों का भी चुनाव करती है और शासी निकाय जो महासभा के सत्रों के बीच मार्गदर्शन और दिशा प्रदान करता है, कई चीजों पे विचार विमर्श भी होता है कि किस तरीके से काम करना चाहिए और इनकी जो है एक मीटिंग्स भी होती हैं। तो अभी जो है हाल ही में मैंने आपको बताया था इसकी नब्बेवीं मीटिंग जो है वो हो रही है। वो कहाँ हो रही है? नई दिल्ली में 18 से 21 अक्टूबर के बीच में। इसके जो अध्यक्ष हैं अभी वर्तमान में वो यूएई के जो है अल रसीदी हैं, नसीर अल रसीदी जो है इसके अध्यक्ष हैं। इसके अलावा interpol के अपराध कार्यक्रम ये तीन श्रेणियों में काम करते हैं। ऐसा नहीं होगा किसी के यहाँ मिलिट्री ऑपरेशन हो रहा है तो उस पर काम कर देंगे। इनके कुछ क्षेत्र हैं तो इन क्षेत्रों पर भी बात कर लेते हैं कि interpol के अपराध कार्यक्रम ये जो है तीन प्रमुख कार्यक्रमों का समर्थन करते हुए अपने सदस्य देशों को पुलिसिंग विशेषज्ञता और क्षमताओं के लिए एक श्रृंखला प्रदान करते हैं। कौन कौन सी चीज? तो आतंकवाद विरोधी, तो काउंटर terrorism को जो है ये चीज है, तो व्यक्तियों, नेटवर्कों और सहयोगियों की पहचान के माध्यम से आतंकवादी गतियों, गतिविधियों को रोकने और बाधित करने के लिए सदस्य देशों की सहायता करते हैं। दूसरी चीज जो है संगठित और उभरते अपराध के लिए करते हैं। तो इसमें अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक नेटवर्क जो होते हैं उनके लिए विशेष तौर पर काम करते हैं और लक्षित और बाधित करना और आपराधिक खतरों की पहचान और विश्लेषण करके ये एक दूसरे देशों को अलर्ट भी जारी करते हैं। इसके अलावा साइबर क्राइम से भी जुड़ा हुआ मुद्दा जो है यही देखते हैं। तो साइबर हमले को रोकने और जांच करने के लिए सदस्य देशों का समर्थन करके साइबर स्पेस को सभी तरह सुरक्षित बनाते हैं। जैसे कई इसमें एक देश है जो इसका सदस्य नहीं है, इसका नाम सुना होगा आपने, नॉर्थ कोरिया। तो नॉर्थ कोरिया कई तरह की जासूसी साइबर तरीके की करवाता है, तो ये सारे देश आपस में मिलकर उसको काउंटर भी करते हैं, तो उसमें भी interpol काफी मदद करता है। इसके अलावा जो अल रसीदी हैं, ये यूएई के, के ही व्यक्ति हैं, ये अभी वर्तमान में चेयरमैन हैं किसके? interpol के। तो चेयर मतलब जो अभी इसके लीडर हैं वो अल रसीदी हैं। इसके अलावा मैंने अभी बताया कि नब्बेवीं जो इसकी जनरल असेंबली की बैठक हो रही है वो कहाँ हो रही है, इसकी महासभा, तो ये जो है नई दिल्ली में 18 से 21 अक्टूबर के बीच में आयोजित होगी। तो ये हम बात कर ली हमने किसकी, interpol की। तो होप आपको interpol के बारे में सारी जानकारियां समझने आ गई होंगी। इसका हेडक्वार्टर लियोन में है जो कि फ्रांस में आता है। इसके अलावा इनके सारी जगहों पे केंद्र है जिनको एनसीबी कहा जाता है, नेशनल सेंट्रल ब्यूरो, और भारत में उसी को सीबीआई कहा जाता है।
तो ये लेक्चर आपको कैसा लगा है ये आप मुझे ज़रूर बताएंगे कमेंट सेक्शन में। और भी अगर, अ, कोई डाउट्स हैं तो कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर ज़रूर आप बताएं। इसके अलावा कोई भी डाउट्स हैं सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे पूछ सकते हैं। लेक्चर के पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड करेंगे। और भी कोई तरह की क्यूरी होगी तो comment section is open for you. Thank you very much for watching this. Have a great day.